यो तार चुना गर्म उस कारे को खेते हैं जिसके साथ फल की आशा जुड़ी अनुष्य जब भी सुख की संपत्ति रशंसा की आशा रख कर कोई कारे करता है तो वो उस कारे के फल से बंध जाता है जब किसी कर्म को फल की आशा से किया जाए तो उसे सकाम कर्म योग खेते हैं और जब किसी कर्म को बिना किसी फल की आशा से किया जाए तो उसे निशकाम कर्म योग खेते हैं किसी कारण से उसे बार बार जन्म लेना पड़ता है वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती वो कैसे मानुख यदि इस युद में तुमें विजय होने की आशा है तो पराजित होने पर तुमें भीशन दुख होगा और वो दुख तुमसे कोई अन्य कारे करवाएगा जिसके विए तुमें दूसरा जन्म लेना पड़ेगा और यदि तुम विजय होए तो तुम्हारा हंकार बड़ेगा और वो हंकार तुमें विश्व विजय के लिए प्रेरित करेगा तुमसे हत्याय करवाएगा और उसका पाफ तुमें बांधेगा विचार करो यदि तुमें इस युद्ध में ना विजय का मोह और ना पराजय का भय तो इस युद्ध के अंत में तुमें सुख प्राप्थ होगा या दुख प्राप्थ होगा ना सुख माधव और ना ही दुख अर्था तुम्हारा सुख दुख अताशा निराशा अहंकार युद के कारण नहीं है युद के साथ तुमने जो आशाय बांधी हुई है उसके कारण है क्या ये सत्य नहीं है पाड़ सुख दुखे समेक रित्वा लाभा लाभो जया जयो ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पाप मवाप्स्यसी अर्थात सुख दुख को समान मान कर लाभ खानी जय पराजे का विचार किये बिना यदि तुम युद्ध करोगे कौन तै तुम बाप के भागी नहीं बनोगे इसी को कर्म योग कहते हैं जो सांखे का ज्यान प्राप्त कर लेता है वो ये जान लेता है कि वो शरीर नहीं केवल एक आत्मा है शरीर के भोग और अनुभव तो केवल मृत्यू तक है अर्थात वास्तविक नहीं केवल माया है उसके लिए कर्म योगी बनना सरल हो जाता है तो क्या संसार का त्याग करके सन्यास लेना उचित नहीं इसी विचार का परिणाम है कि आज ये युद्ध हो रहा है बार्थ विचार करो जब सत्व गुण से भरे धर्म को जानने वाले लोग कर्मों का त्याग करते तब अधर्म से भरे लोग भी संसार को जलाते यदि महमहीम ने संसार का त्याग ना किया होता तो आज अधर्म इतना बढ़ता ही ने और तुम्हारे पिता ने यदि सन्यास ना लिया होता तो आज प्राता युधिश्चर सुख से राज कर रहे होते और अपनी प्रजा को न्याए और धर्म का ज्यान दे रहे होते किन्तू दुखता एक बात तो ये है बार्त कि सत्वगुण से भरे मनुष्य ही संसार को लाब दे सकते किन्तू वो ही सन्यास का विचार करते जैसे जल तो भाब बन कर उड़ जाता और कीचड़ कीचड़ वही पड़ा रहता वैसे सत्वगुणी सजण लोग तो संसार का त्याग कर देते और तमस से भरे अधर्मी लोग संसार में कार्रे करते इसी कारण से संसार में पाप और धर्म बढ़ता किन्तू कर्म योग इस विचित्र स्थिती से सारे संसार का रक्षन करता गर्म योगी फल की आशा का त्याग करता है किन्तू कर्मों का त्याग नहीं करता वो इसी संसार में रहता सन्यासी की भाथी सारे कारे करता है किन्तु उनमें लिप्त नहीं होता कर्म योगी अपनी संतानों से स्वजनों से अपनी प्रजा से कोई अपेक्षा या आशा नहीं रखता स्वैम उसे सन्यास का लाप होता किन्तु समाज को संसारी की भाथी लाप देता मनुष्य अपनी संतानों के सुख के लिए श्रम करता है माधा, अपनी संतान से सुख की अप एक्षा कैसे न रखे, मनुष्य अपनी संतानों के लिए जो भी करता है, वो व्यपार है या प्रेम पार, प्रेम माधा, तो फिर अपने कारियों के प्रती फल की एक्षा क्यों पा अविष्चे का लाब तो व्यापार में देखा जाता है प्रेम में नहीं जो मनुष्य अपनी संतानों का चरित्र निर्मान उचित रूप से करता है संतानों को प्रेम और धर्म के संसकार देता है उसकी संताने भी मनुष्य को प्रेम और सुरक्षा अवश्य देती कर्म स्वजनों के वहवार उनके कर्म है पार्थ और जब उनके कर्मों पर हमारा कोई अधिकार नहीं होता तो उनसे आशाएं और अपेक्षाएं रखने का क्या प्रयोज है यदि गहन विचार करोगे पार्थ तो शीग रही ये जान लोगे कि जीवन में ऐसा कोई कारे नहीं है जिसके साथ आशाएं और अपेक्षाएं जोड़ना अनिवारे हो जब सृष्टी ही परमात्मा और मनुष्य स्वैम परमात्मा का अंश है तो सारे कारे परमात्मा ही करते मनुष्य स्वैम कुछ नहीं करता यही कर्म योग का मूल से धान थैपार कर दो कि अजय कर्म योगी बनकर यह युद करना आवर्श्यक है पार त्रे गुणिया विश्या वेदा निस्त्रे गुणियों भवार्जना निर्द्वंद्वो नित्यस्तत्वस्थो निर्योग शेम आत्मवार तीन गुणों का त्याग करके निर्गुण बन जाओ पार इस गुण्ध से मुक्ष हो जाओ सदा सत्व अर्थ परमात्मा में बुद्धी लगाकर करतव्वे का वहन करते रहो कुछ प्राप्त करने की इक्षा और कुछ प्राप्त किये होए का रक्षन करने का विचार त्याग दोपार और अपनी आत्मा को स्वतंत्र करने कर्मन्य वाधिकार अस्ते मा फलेशू कदाचना मा कर्मफल हे तुर्भू मा थे संगोस्त्व कर्मनी तुम्हारा अधिकार तो केवल कर्म करने का है फल तो ईश्वर के हाथ में इसलिए ना कर्म से भागना उचित है और ना ही कर्म के फल की आशा रखना उचित है जो फल का त्याग करते परन तु कर्म का त्याग ना करे ऐसे कर्म योगी को कैसे जाना जा सकता है माधा विश्याविनी वर्तन ते निरहा रस्यदेहिना रसवर्जम रसो प्यस्याए परम द्रिश्टवा निव वर्तते सुनों पार्ग जो स्वाद से छूपने के लिए भोजन का ही त्याग कर देता है वास्तव में उसके मन से स्वाद की लालसा कभी जाती ही नहीं उसे दोहरी हानी होती है एक तो वो निर्बल हो जाता है जिसके कारण परमात्मा को प्राप्त करने का जो प्रैत्न निवारे उसे वो नहीं कर पाता और दूसरा सदा ही उसका मन स्वाद की लालसा से भरा रहता है इसलिए भोजन का त्याग करने से उत्तम है स्वाद की लालसा का ही त्याग कर दिया जाए कर्म योगी अपने मन की सारी लाजसाओं को खीच लेता है जीवन को कर्टब वेबान कर कारे अवश्य करता है किन्तु उन तारें से जुड़ता नहीं और बाद जो विक्ति अपने कारें से आशाएं और रिक्षा नहीं रखता उसी के कारे पूर्ण होते हैं एक असफलता से दुखी होकर जिसका मन डोलता नहीं एक सफलता से आनन्दित होकर जो स्वयम को स्तर्व श्रेष्ट नहीं मानता ऐसे ही विक्ति को कर्म योगी खहते हैं और ऐसा विक्ति जीवन में बार बार सफल होता है ध्यायतो विश्यान पुन्सा संगस तेशु पजायते संगात संजायते कामा कामात ग्रोधों भिजायते प्रोधात भवती सम्मोहम, सम्मोहात स्मृती विभ्धमम, स्मृती प्रिंशात वुद्धी नाशो, वुद्धी नाशात प्रणश्यती भलकी आशा से कामना प्रकट होती है और कामना का तो स्वभाव है असंतुष्ट रहना असंतोष्ट से क्रोध उत्पन होता और क्रोध से मुख जनता मुख के कारण विख्टी आचार और वहवार का ज्यान ही भूल जाता ज्यान के जाने से बुद्धी चली जाती अनुचित प्रकार के कारे होने लगते और समाज ऐसे विख्टी का शत्रू बन जाता और अन्त में ऐसे मनुष्चिक पूर्ण ता पतन हो जाता है जैसे भ्राता दुर्योधन उनके सेनापती महा महीम उनके ही शत्रू है और तुम्हें विजे का आशिरबात दिया पार्त कर्म योग प्रम विद्या का दूसरा चरण प्रमात्मा में अपनी बुद्धी स्थेर करो स्वयम को आत्मा जानो मिध्या बंधनों से मुक्त हो जाओ और फल की आशा का त्याक करके के वल कर्म कर तेरा